इस वीडियो में चर्चा करेंगे Anek Movie के बारे में। तकरीबन इसकी जो लेंथ है वो दो घंटे से ज़्यादा की रखी गई है, दो घंटे पंद्रह या बीस मिनट के आसपास है, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लेंथी मुझे मूवी लगी है ये। अब बात कर लेते हैं इस मूवी की कहानी की। देखिए ट्रेलर में जैसे इसमें दिखाया गया था कि इस मूवी में northeast को लेकर वहां पर जो अलगाववादी, जो सेपरेटिस्ट जो ग्रुप है, अब गवर्नमेंट उनके साथ वार्तालाप कर रही है, peace accord मतलब कि एक शांति समझौता उनके साथ करने की कोशिश कर रही है। और ये तमाम चीजें जो हैं इस मूवी के अंदर हमें देखने को मिलती है। और इसमें Ayushmann Khurrana एक अंडरकोप के रूप में हमें काम करते हुए दिखते हैं। अब यहां पर जितनी भी चीजें हमें दिखाई जाती हैं तो एक सीरियस इशू है ये northeast को, जिसमें आफ्सपा का इसमें एक बात की गई है कि आफ्सपा लगा दिया जाता है। यहां पर हमें जबरदस्ती इस देश के अंदर यानी कि northeast का ऐसे पॉइंट ऑफ व्यू रखा गया है कि जबरदस्ती भारत के अंदर मिलाया गया है। आप देखें जब 1947 के अंदर जब भारत आजाद होता है तो उस वक्त असम एक पूरा एक असम ही हुआ करता था या northeast के। यहां पर असम को धीरे-धीरे काट कर अलग-अलग राज्य बनाए गए थे और उस वक्त काफी ज्यादा वहां पर असम को लेकर यह था कि वहां उनको जो राज्य बनाए गए थे उनको यूनियन टेरिटरी का दर्जा दिया गया था, उनको राज्य का दर्जा नहीं दिया गया था। तो एक रूट प्रॉब्लम वहां से स्टार्ट हो जाती है। वहां पर लोग कह रहे थे कि हमें एक राज्य का दर्जा दे-, दर्जा दे दीजिए, हमें कुछ अपने यहां पर इलाके में अलग से पावर प्रोवाइड कर दीजिए, एक ऑटोनोमियस, अ, रीजन बना के दे दीजिए हमको। तो यहां पर स्टार्टिंग से गवर्नमेंट में ध्यान ही नहीं दिया था। अगर आप यहां पर रियल इनकी सिचुएशन, रियल प्रॉब्लम को अगर आप देखते हैं तो निकल के आता है कि गवर्नमेंट ने स्टार्टिंग पे ध्यान ही नहीं दिया, जिससे बढ़ते बढ़ते धीरे धीरे वो चीजें और ज्यादा इंक्रीज हो जाती हैं। फिर वहां पर लोगों को लगता है कि हमें तो हमारे ऊपर ध्यान नहीं दिया जा रहा, तो एक हम अलग से देश बनाने की वो एक मूवमेंट में लग जाते हैं। और यहां पर धीरे धीरे टाइम बीतने के बाद गवर्नमेंट यहां पर फोकस करती है, डेवलपमेंट पर फोकस करती है। आफ्सपा, अब धीरे धीरे आप देखेंगे कि आफ्सपा की न्यूज आपने थोड़े दिन पहले सुनी हो तो वहां से हटाया गया है कुछ जगह पे। तो यहां पर ये चीजें देखने को मिल रही हैं कि डेवलपमेंट हो रही है, गवर्नमेंट उनसे बात कर रही है, काफी सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो peace accord यानी कि जो शांति समझौता है गवर्नमेंट के साथ कर रही है। काफी सारे एक से सेपरेटिस्ट हैं जिन्होंने मर्डर कर रखे हैं, गवर्नमेंट उनके साथ एक अलग अप्रोच अपनाती है, उनको उन सभी इल्जाम से मुक्त करके वापस मेन स्ट्रीम में लाकर उनको रखती है समाज में कि आप बैठिए, आप बात करिए, यहां पर आप आराम से जीवन बिताइए। तो यहां पर एक रियल प्रॉब्लम इस मूवी में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलती है कि स्टार्ट कहां से होती है। एक बहुत ज्यादा एक बायस्ड मूवी ये मुझे लगी है, जिस तरीके से एक नेगेटिव शेड में, चाहे वो Indian आर्मी हो चाहे वो Indian गवर्नमेंट हो, उसको जिस तरीके से नेगेटिव वे में दिखाया गया है और इवन पूरे भारत को एक तरीके से अलग करते हुए, northeast को अलग करते हुए एक ऐसी अप्रोच दिखाई गई है कि northeast को तो लोग पसंद ही नहीं करते हैं। ऐसा मूवी को देखकर मुझे लगा है। और कहीं से भी अगर मैं अपने रियल एक एक्सपीरियंस को अगर मैं बात करता हूं कि मैं जैसे दिल्ली में था, मेरे साथ में ही मणिपुर के लोग रहा करते थे, तो कभी तो मुझे ऐसी फीलिंग हुई नहीं कि यार मैं इनको अलग नाम से, जैसे इसमें चिंकी मिंकी जैसे बताया गया, अभी कहीं नहीं हुआ। इवन हमारे आसपास के जितने लोग रहते थे, कभी भी किसी ने ऐसा कोई बिहेव किया ही नहीं, हमने कभी ऐसे अलग से ट्रीट किया ही नहीं उनको, बैठ के बातें की हैं हमने। तो यहां पर जो चीजें रियल हैं वो ये नहीं दिखाएंगे, इन्होंने एक बायस चीज दिखाई है इसके अंदर, जिसको देखकर बहुत ज्यादा बुरा लगा। इस मूवी के स्टार्टिंग में एक सीन आता है जिसमें एक Tiger Sangha करके, वैसे इस मूवी के अंदर दो ग्रुप दिखाए गए, एक Tiger Sangha एक जॉनसन करके है। Tiger Sangha बहुत ज्यादा एक एग्रेसिव है, वो एक गलत वे से ये अपना काम मतलब कि निकालना चाह रहा है, उसके ड्रग ड्रग के काम चलते हैं और भी बहुत सारी चीजें उसके इलीगल एक्टिविटीज हैं। एक जॉनसन है जो एक शांति तरीके से एक अलग से मूवमेंट चला रहा है अपने सेपरेटिस्ट का। तो यहां पर ये जो स्टार्टिंग का एक सीन आता है जिसमें Tiger Sangha है वो मीडिया से बात करता है। अब यहां पर मीडिया से बात करते करते वो कश्मीर का भी इशू उठाते हैं कि कश्मीर के लोगों को पाकिस्तानी समझा जाता है, और एक नक्सलवाद को भी कहते हैं कि नक्सलवाद के लोगों को भारत का, भारत के लोग नहीं समझते। यार वो अगर आप पॉइंट ऑफ व्यू वहां पर सुनते हैं, एक मीडिया पर्सन सामने बैठा है और मीडिया पर्सन से कुछ भी नहीं बोला जा रहा, एक अनप शनप सी वो चीजें आ रही हैं, इलॉजिकल वो चीज है। आप अप्रोच करिए कभी भी गवर्नमेंट की नीतियों की, तो आपको पाएंगे कि जो northeast है वहां पर जितने भी separatist group हैं तो गवर्नमेंट उन पे एक अलग वे से ट्रीट करती है, और जो कश्मीर है वहां पर एक अलग वे से ट्रीट किया जाता है। भैया कश्मीर में शांति से टेबल पर बिठाकर बात नहीं की जाती लोगों से, उनको मार ही दिया जाता है, और वहां पर एक अलग अप्रोच है, वो एक अलग इशू है, उनके ऊपर फिर कभी डिस्कस करेंगे। लेकिन आप northeast पे देखिए, जो ट्राइब है हमारी, अरे गर्व महसूस होता है। अब मेघालय की बात कर लीजिए, वहां पर एक अलग अप्रोच चलती है, जहां पर एक नाम जो चलता है पितृसत्तात्मक, हमारे यहां पर समाज में लगता है कि पितृसत्तात्मक एक समाज है जहां पर पुरुषों की ज्यादा चलती है, महिलाओं की कम चलती है, एक इल्जाम लगता रहा है। लेकिन आप मेघालय या फिर northeast में काफी सारे एक ऐसे राज्य हैं जहां पर बात करेंगे मातृसत्तात्मक, जहां पर महिलाओं की एक तरीके से पुरुषों से बहुत ज्यादा ऊंचा उनको एक ओजा मतलब दर्जा दिया गया है। तो आप एक देखते हैं ना कि हमारे देश में कितनी ज्यादा डाइवर्सिटी है। और अभी थोड़े दिन पहले जैसे वहां पर न्यूज आई है northeast को लेकर एक बिल पास हुआ है, तो एक आप ये देखें ना कितनी बढ़िया डाइवर्सिटी, हमें कितना कुछ देखने को मिलता है। और मुझे तो इस चीज पर गर्व होता है, मुझे तो कभी नहीं लगा ना कि northeast के लोग जो हैं वो अलग हैं। और ये एक लास्ट में एक डायलॉग है इस मूवी में, जिसमें ट्रेलर के अंदर भी वो डायलॉग दिखाया गया था, हम साउथ, हम नॉर्थ, ये northeast, ये वेस्ट, ये क्यों करते हैं भाई साहब? वो डायरेक्शन के बेस पे किया जाता है। कोई मैं ये नहीं कहूंगा कि मैं नॉर्थ India, एक India ही अलग कर दूं मैं नॉर्थ का, नहीं भाई, वो सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन के बेस पे, ऊपर के हिस्से को नॉर्थ, नीचे के हिस्से को साउथ, सिर्फ और सिर्फ ये डायरेक्शन के हिस्से के हिसाब से बात की जाती है। अब जितने भी तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल हो गए, ये साउथ में आ जाते हैं, तो इसलिए साउथ India बोल देते। तो इसमें ये हम Indian कब कहेंगे अपने आप को? भाई हम Indian ही हैं, ये बात मैंने पहले भी कही थी। और ये सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन के बेस पे ही बोला जाता है और कुछ नहीं होता।
पता नहीं ये Bollywood वाले किस माइंडसेट से इन्होंने ये चीज घुसेड़ी है लोगों में। अब जैसे मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा था कि फर्स्ट सीन जिसमें वो Tiger Sangha जैसे बात करता है, भाई साहब मीडिया पर्सन उसकी बात को काउंटर ही नहीं कर रहा। हैरानी की बात है, अरे काउंटर करो यार उस चीज को, इतने बेसलेस आर्ग्यूमेंट है कश्मीरियों को पाकिस्तान, अरे जहां पर अभी यासीन मलिक को जैसे कुत्ते इंसान को फांसी, वो उसको उम्र कैद की सजा सुनाई गई है और बा-, सिर्फ और सिर्फ टेरर फंडिंग के केस के अंदर जो उसने एयरफोर्स के अधिकारियों को मारा और मारने के बाद वहां पर उसने डांस तक किया था, अभी वो केस के ऊपर तो अभी कुछ भी नहीं हुआ है। मैं तो चाहता हूं उस हरामखोर को फांसी हो और डेफिनेटली होगी। अब जैसे एक्शन लिए जा रहे हैं, जब जैसी ही उम्र कैद होती है कश्मीर के अंदर एंटी India के स्लोगन लगाए जाते हैं, उन लोगों को पकड़ा भी जाता है और स्टोन पैलेटिंग मतलब पथराव की भी न्यूज हमें दे। तो अभी भी कश्मीर के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका माइंड वॉश किया जा चुका है, जो समझते हैं कि भैया कश्मीर तो भारत का इस-, भारत का हिस्सा है ही नहीं। भाई कश्मीर क्या, जो पीओके भी वो भी भारत का आने वाले टाइम में वो भी लिया जाए। तो यहां पर एक आर्ग्यूमेंट को जिस तरीके से काउंटर करना चाहिए था वो बिल्कुल नहीं होता। फिर Tiger Sangha जो है जैसे गवर्नमेंट से बात करते तो गवर्नमेंट का ऐसे बेवकूफ दिखाया गया भाई सब जैसे उनकी बात करने की रणनीति है वो बिल्कुल ही नहीं लगती। अरे इंटेलेक्चुअल लोग बैठते हैं वहां पर, ठीक ढंग से रिप्रेजेंट करो यार उनकी बातों को। आप ये कन्वर्सेशन मूवी है, इसके अंदर आपको एक्शन नहीं, आप कन्वर्सेशन पे आएंगे तो कन्वर्सेशन जिस ढंग से होनी चाहिए वो बिल्कुल भी नहीं होती। फिर यहां पर जैसे एक मिलिट्री का ये जो आर्मी आती है उसका एक पॉइंट ऑफ व्यू इसमें देखने को मिलता है कि आर्मी कहती है कि भैया हम तो गोली मार देंगे जो देश के खिलाफ बोलेगा। ऐसा नहीं है, इतना गलत वे में आप रिप्रेजेंट कर रहे हो Indian आर्मी को यार, ये कोई इतना मुझे गुस्सा आया स्टार्टिंग से जब मैं मूवी देखने को लगा, इतना ज्यादा इसके अंदर वॉयलेंस दिखाया गया है जिस लेवल का है भी नहीं, फालतू के बेसलेस इलॉजिकल चीजें इसमें देखने को मुझे मिली हैं। गुस्सा तो बहुत बहुत आया और कोई भी काउंटर करने वाले इसके अंदर कोई नहीं दिखाएंगे, सिर्फ और सिर्फ northeast में जैसे जो अलगाववादी है उनके पॉइंट ऑफ व्यू को जैसे ऊंचा रखा गया है, बाकी के सामने वालों के जैसे पॉइंट ऑफ व्यू है ही नहीं। फॉर एग्जाम्पल जय Tiger Sangha कहता है अरे तुम्हारे कश्मीर में से 370 धारा हटाई गई थी, तुम्हें बुरा लगा था, काय को बुरा लगेगा भाई, हैं, किसने का बुरा लगा था, खुशियां मनाई गई थी। और जहां पर जिनके मन में यह था ना कि भैया हमें अलग एक कश्मीर लेना, हाँ उनको तो बुरा लगेगा और वो तो बुरा लगता भी रहेगा सारी उम्र। तो यहां जिनसे पूछ रहे हो ना 370 हटाई गई थी बुरा लगा, भाई हमें बहुत खुशी हुई थी, पूरे देश में खुशी हुई थी, पटाखे फूटे थे। और यहां पर जैसे यह बोला जा रहा है कि हमारे यहां पर 371 है, हमें स्पेशल स्टेटस, तो ये ट्राइब का मामला आ जाता है, बहुत एक अपला-, अलग अप्रोच है। देखो मैंने कहा ना इस इश्यू के ऊपर आप बात करने बैठेंगे तो बहुत ज्यादा एक लंबा टाइम चाहिएगा इसको समझाने के लिए। जो ट्राइब है हमारे जो northeast की, तो वहां पर उनको समझाना होता है, जो एक तरीके से उनको नहीं पता कि मेन स्ट्रीम में कैसे आना है, तो उनको समझाया जाता है, उनके साथ वार्तालाप की जाती है। और अब कर रहे हैं, स्टार्टिंग से जैसे सिचुएशन बिगड़ी थी, गवर्नमेंट ने स्टार्टिंग पे ध्यान नहीं दिया था, जिसके कारण बहुत सारे अलगाववादी पैदा हो गए थे। तो यहां पर स्टार्टिंग का अगर आप पॉइंट ऑफ व्यू देखते हैं तो वो इस मूवी में नहीं, एक पूरा बायसनेस इसके अंदर हमें देखने को मिलता है।
जो मुझे बहुत ज्यादा बुरा लगा यार। एक सीरियस इश्यू था, इसको सही ढंग से रिप्रेजेंट करना चाहिए था। इसमें कहीं पर भी आपको कोई भी एक पॉजिटिव थिंग नहीं दिखेगी कि हाँ इसमें पॉजिटिव चीजें, सारी की सारी नेगेटिव ही चीजें डाली गई हैं। तो इतना खराब वे से रिप्रेजेंट करना इसके अंदर मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। ऊपर से थिएटर में काफी सारे मतलब कि जनता थी नहीं, वैसे भी खाली थे लगभग, जहां तक मुझे याद है छह या सात लोग होंगे जो इस मूवी को देखने आए हुए थे, क्योंकि किसी को कन्वर्सेशन में दिलचस्पी नहीं थी। हाँ, मुझे कन्वर्सेशन में दिलचस्पी, जिस तरीके से आप रिप्रेजेंट करते हो, खासकर जिसमें आप भारत को रिप्रेजेंट कर रहे हो, उसकी इमेज को रिप्रेजेंट कर रहे हो, मुझे बहुत ज्यादा उससे इफेक्ट पड़ता है। और मैं उसको मतलब आप देखें, मैं बहुत उससे रिसर्च भी करता हूं उसके बारे में और इसके बारे में पढ़ता भी आ रहा हूं कि जैसे northeast के अंदर जैसे शांति समझौते हो रहे हैं, कितने सारे ग्रुप को साथ बैठ के गवर्नमेंट ने शांति समझौते किए हैं, उनको बिठाया है, मेन स्ट्रीम में लेके आए हैं। तो यहां पर वो सब चीजें नहीं दिखाई गई, एक बेसलेस चीजें। हाँ, कुछ चीजों में एक आर्ग्यूमेंट जो इसमें आता है, जॉनसन के द्वारा यहां पर दिया जाता है कि एक 22 किलोमीटर की एक चिकन नेक है जिसमें एक काफी ज्यादा कंजेक्टेड एरिया हो जाता है कि आर्मी का आना हो जाता है, सामान यहां से नहीं ले जाया जाता, तो ये एक इशू है और डेफिनेटली इसके ऊपर होनी चाहिए बातें और यहां पर कोई ना कोई समाधान भी होना। तो यहां पर अगर ऐसी बातें होती हैं तो वो अच्छी चीजें लगती हैं। बेसलेस चीजों के ऊपर आप बात करो जिसमें एक नेगेटिव पेज में दिखाओ, सारा का सारा आप एक बायस में लेके चले जाओ, वो नहीं होना चाहिए। तो इस बिहाफ से तो मुझे मूवी बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। ऊपर से इसकी लोकेशन जैसे दिखाई गई ना, वो काफी अच्छी मुझे लगी है। एक्शन इस मूवी के अंदर है नहीं, वो एक अलग तरीके के एक्शन है जिसमें, और वो भी मुझे कोई ज्यादा खास पसंद नहीं आए हैं। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा वन आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। सीरियस इशू था ये बहुत ज्यादा और इसके ऊपर सही ढंग से वर्क करना चाहिए था, वो बिल्कुल भी नहीं हुआ। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।